दो हजार चौबेस पे जुटे सीम अनोहरलाल सीम के भीवानी दौरे का दूसरा दिन है आज कल भी सीम भीवानी में थी तो जनसमाद कारिक्रम जो है वो काफी जादा खाच रहा क्योंकि देखी लोग की समस्याइं सुनते हो नजर आई और मौके पर निप्तारा भी किया गया और आज इते गडाना गाम में सीम का जनसमाद कारिक्रम है गाम धनाना में भी सीम का जनसमाद कारिक्रम है तो दिखिए दो पहर एक बच कर बीस मिनट पर गाम बल्याली में जनसमाद कारिक्रम होगा और भी कई गामों में जनसमाद कारिक्रम होगा और भी कई गामों में ज मनोहरलाल नजर आ रहे हैं कल पहला दिन रहा अलाकि आज दूसरा दिन है तमाम गावों में जाकर जल समस्याइं सुनते हुए नजर आएंग इसी के साथ ही आपको बता दे कि गॉल्डन गर्ल नीतु घंगस से भी मिलने वाले हैं सीय मनोहरलाल तो बता दे कि आली में नीतु घंगस ने काफी बहतर प्रदर्शन खेलों में कर दिखाया है और यहाँ पर इससे पहले सीयम तारीख करते हुए नजर आए हैं नीतु की तो और भी कई गाउं में जनसमस्याइं सुनने वाली हैं तो जनता की क्या कुछ समस्याइं ही का मौके पर ने प्यारा किया जाएगा क्योंकि कल भी एक बुजर्ग ने सीयम अनोहरलाल के सामने गुहार लगाई थी मदद की और ऐसे में नीजी कोर्श से 50,000 रुपई की मदद जो है वो इस बुजर्ग को दी गई थी अलकि और भी आदेश निर्देश देते तो यह नजर आय थे सीयम अनोहरलाल आज कई गाम में सीयम अनोहरलाल जनसामस्याई सुनेंगे तो गाम बल्याली में जनसाबात कारिक्रम होगा और यह जो कारिक्रम है वो काफि जादा खास है तो भीवानी दोरे का दूसरा दिन है मिशन 2024 है तो पार्टी का मिशन जो है वो 2024 है कि 2024 में चुनाव है और अब दिखिए तमाम जो चीजी ही वो क्लियर हो चुकी है